उस तो अगर किसी का नाग फैला या चप्टा है तो इसको कैसे सुन्दर और पतला किया जाता है हाई इस वीडियो में एनिमेशन की मदद से देखते हैं सबसे पहले पेसेंट की नोजल टीप में से कुछ हिसा काट कर निकाल लिया जाता है इसके बाद नोजल टीप तो इस ट्रीच के जरी अच्छे से टाइट करके उपर के तरफ गीच कर बात दिया जाता है के बाद नोजल टीप डाल दिया जाता है फिर छोड़ दिया जाता है के बाद नाग बहुत ज्यादा सुन्दर और प्यारे दिखने लगते हैं